D.El.Ed first year में आज के इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, techniques of gathering information about children की विद्यार्थियों के विषय में जानकारी एकत्र करने के तरीके। आज के इस वीडियो में हम observation की बात करेंगे, फिर हम केस स्टडी की बात करेंगे, इंटरव्यू की बात करेंगे, रिफ्लेक्टिव जर्नल की बात करेंगे। मतलब ये अलग-अलग तरीके हैं जिनकी मदद से, जिनकी सहायता से एक स्कूल में टीचर्स अपने बच्चों के बारे में, स्टूडेंट के बारे में अच्छे से जान सकते हैं, बच्चों को अच्छे से समझ सकते हैं, उनके व्यक्तित्व के बारे में, बच्चों के व्यवहार के बारे में जाना जा सकता है, पता लगाया जा सकता है। तो जिसमें से एक तरीका क्या है, अवलोकन, observation. तो देखिए अवलोकन क्या होता है, आप सबको पता होगा कि आ, आपके स्कूल में, आपके आस पड़ोस में काफी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनसे आपकी बात नहीं होती, लेकिन फिर भी आपको उनके बारे में पता होता है कि वो कैसे हैं, उनका व्यवहार कैसा है। कैसे पता होता है? क्योंकि आप डेली उनको देखते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनसे हमारी बात नहीं होती, लेकिन हम उनको डेली देखते हैं। क्लास में भी ऐसा ही होता है कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनसे आपकी बात नहीं होती, चाहे आपकी क्लास में चाहे दूसरी क्लास में, लेकिन कोई आपसे पूछता है कि अच्छा बताओ वो बच्चा कैसा है, तो आप बता बताते हैं कि नहीं वो अच्छा है, वो बुरा है। तो कैसे आप उसके बारे में बता सकते हैं? क्योंकि आप उनको डेली देखते हैं, उनको ऑब्जर्व करते हैं। तो दूसरों के बारे में जानने का एक तरीका क्या है, observation या अवलोकन। हम दूसरों को देखकर, उनके बोलचाल को देखकर, उनके व्यवहार को देखकर भी हम पता लगा सकते हैं कि दूसरा इंसान कैसा है। तो आज हम जिस तरीके की बात करेंगे, हम बात करेंगे अवलोकन की, observation की। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि observation या अवलोकन होता क्या है। तो देखिए observation means to see with eyes, कि अवलोकन से आशय क्या है, आंखों से देखना। तो जैसे मैंने आपको बताया कि दूसरों के बारे में जानने के अलग-अलग तरीके होते हैं, आप उनसे बातचीत करके उनके बारे में जानते हैं, ठीक है, आप दूसरों को देखकर उनके बारे में आप जानते हैं, या तो किसी के बारे में जानने का एक और तरीका होता है कि कई बार लोग क्या करते हैं, अपनी डेली की जो उनकी दिनचर्या होती है अपने डायरी में लिखते हैं। तो आप उनकी डायरी को पढ़कर भी, जैसे आज की डेट में हम बात करें, हमारे काफी सारे महापुरुष हैं, गांधी जी हैं, रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं, आज के समय में नहीं है, लेकिन उन्होंने अपनी जो किताबें लिखी है, अपनी जो डायरी लिखी है, उनको पढ़कर हम उनके बारे में, उनके विचारों के बारे में हम जानते हैं। तो वो भी एक तरीका होता है। तो आ, हम जिस तरीके की बात कर रहे हैं, हम observation की बात कर रहे हैं, अवलोकन की बात कर रहे हैं, मतलब दूसरों को देखना और देखकर उनके बारे में जानना। तो यहाँ पे observation या अवलोकन का मतलब क्या है, observation mean to see with eyes, की अवलोकन से आशय आंखों से देखना है।
अवलोकन विषय वस्तु के प्रत्यक्ष दर्शन पर आधारित है। Observation is based on direct viewing of the subject matter, कि आप जिसके बारे में जानना चाहते हो आप उसको देखो, ठीक है। एक आप एक टीचर के तौर पे अगर आप क्लास में किसी बच्चे के बारे में जानना चाहते हो तो आपके पास एक तरीका है, आप क्लास में आते हैं, पढ़ाते हैं, तो आप उस बच्चे को देखिए क्लास में किस तरह का व्यवहार है, आप प्रश्न पूछते हैं तो आंसर देता है कि नहीं, क्लास में वो एक्टिव है कि नहीं, क्लास के बाहर किस तरह से है, क्या सबके साथ बच्चा घुल मिल कर रहता है या दूसरों के साथ लड़ाई झगड़ा करता है, किस तरह का है। तो यहाँ पर अवलोकन में क्या है कि आप डायरेक्ट बच्चों को अपने आंखों के द्वारा आप उनको देख रहे हैं और देखकर उनके बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं। तो this is a suitable method to study the behaviour and personality of student, कि यह विद्यार्थियों के व्यवहार व व्यक्तित्व का अध्ययन करने की एक उपयुक्त विधि है। तो दूसरों के देख, दूसरों को देखकर भी हम उनके बारे में काफी जान सकते हैं, हम आ, उनके बारे में दूसरों को बता सकते हैं कि सामने वाला जो इंसान है वो कैसा है, अच्छा है, अच्छा नहीं है, दूसरों के साथ उसका व्यवहार कैसा है। In the field of education, it is used to estimate the personality characteristics of student by observing their external behavior. कि शिक्षा के क्षेत्र में अगर हम बात करें तो observation का प्रयोग विद्यार्थियों के बाह्य व्यवहार का अवलोकन कर उसकी व्यक्तित्व संबंधी विशेषताओं का अनुमान लगाने के लिए किया जाता है। विद्यार्थी अपने दिन प्रतिदिन की जिंदगी में जिस प्रकार का व्यवहार करते हैं उनका उसी रूप में अवलोकन करने से उनके व्यवहार और व्यक्तित्व संबंधी गुणों से परिचित हुआ जा सकता है। तो बेसिकली यहाँ पर बात की जा रही है अवलोकन का मतलब क्या है, दूसरों के बारे में देख, मतलब दूसरों को देखकर उनके बारे में जानना, ठीक है। तो दूसरों को जानने का ये भी एक तरीका है कि उनको देखो, उनके व्यवहार को देखो, आ, किस तरह से वो दूसरों से बातचीत कर रहे हैं, उनका दूसरों के साथ किस तरह से व्यवहार है, तो आप देखकर भी दूसरों के बारे में जान सकते हैं, उनके बारे में समझ सकते हैं।
अब हम बात करते हैं Types of observation की, अवलोकन विधि के प्रकार। तो कौन-कौन से इसके प्रकार हैं? तो सबसे पहले हम बात करते हैं नियंत्रित अवलोकन, कंट्रोल्ड observation की। तो कंट्रोल्ड observation क्या है? तो देखिए नाम में ही क्या आ रहा है, कंट्रोल्ड। कंट्रोल्ड का मतलब है कि एक इस तरह का कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट हो जहां पे रिस्ट्रिक्शंस हो। तो ऐसी जगह कौन सी हो सकती है? अगर हम स्कूल की बात करें तो क्लासरूम, ठीक है। तो क्लासरूम में जहां पे एक फिक्स प्लेस हो और वहां पे बच्चे हैं, टीचर पढ़ा रहा है, बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो observation है, आप इस एनवायरनमेंट में जाके आप observation जब करेंगे तो इसको हम क्या कहते हैं, कंट्रोल्ड observation। जब आप टीचिंग प्रैक्टिस में आप जाएँगे स्कूल में और आप जब पढ़ा रहे होंगे क्लास में और आपकी जो टीचर हैं वो आपको आकर देखेंगे, ठीक है, आप किस तरह से पढ़ा रहे हैं, किस तरह से आप क्लास में एक्टिविटीज करा रहे हैं, बच्चों को समझा रहे हैं। तो इस तरह का जो observation है जो एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में होता है, क्लासरूम के अंदर होता है, तो इस तरह के observation को क्या कहते हैं, कंट्रोल्ड observation की टीचर किस तरह से पढ़ा रहा है, बच्चे किस तरह से पढ़ रहे हैं। लेकिन सेम इसका अपोजिट अनकंट्रोल्ड observation, जहां पे किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई बाउंड्री नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है, मतलब बच्चा है यहाँ पे आप आ, किस तरह से ग्राउंड में खेल रहा है, जो भी एक्टिविटी कर रहा है, अपना नॉर्मल रूटीन जो कर रहा है, आप उसको उसी तरह से आप उसको ऑब्जर्व करेंगे। तो इस तरह के जो observation है इसको हम कहते हैं अनकंट्रोल्ड, अनियंत्रित। फिर तीसरा आता है सहभागी अवलोकन, पार्टिसिपेंट observation. यहाँ पे क्या है, आप बच्चों के ग्रुप में, आप बच्चों के साथ जाकर जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हो और पार्टिसिपेट करने के साथ साथ आप बच्चों को देख रहे हो, उनके बारे में जान रहे हो, तो यहाँ पे आपका पार्टिसिपेशन उनके साथ हो रहा है, तो इसको हम क्या कहते हैं, सहभागी अवलोकन या पार्टिसिपेंट observation. और उसके बाद फिर इसका अपोजिट नॉन पार्टिसिपेंट observation की मतलब क्या है कि आप अब उस ग्रुप में नहीं गए, बल्कि दूर से जो भी वो ग्रुप एक्टिविटी कर रहा है आप उसमें पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, बल्कि दूर से ही उनको देख रहे हो। तो इस तरह का जो observation है उसको कहते हैं असहभागी, नॉन पार्टिसिपेंट observation. अब सहभागी अवलोकन, पार्टिसिपेंट और नॉन पार्टिसिपेंट दोनों को मिलाकर एक जो नया जो इसका प्रकार बना, अर्ध सहभागी, क्वासी पार्टिसिपेंट observation. यहाँ पे क्या है कि आप ग्रुप में भी जाकर पार्टिसिपेट भी करते हो और आप बाहर से देखते भी हो, तो दोनों काम आप साथ-साथ कर रहे हो। और लास्ट में है सामूहिक अवलोकन, कलेक्टिव observation, जहां पर एक से ज्यादा एक्सपर्ट, एक से ज्यादा टीचर आपके साथ और लोग हो सकते हैं, सब मिलकर चीजों को देखते हो, बच्चों को देख रहे हो, उनके ग्रुप को देख रहे हो और आप अपने अपने हिसाब से चीजों को ऑब्जर्व कर रहे हो। ठीक है, तो इस तरह का जो अवलोकन होता है उसे हम क्या कहते हैं, कलेक्टिव observation. कई बार आपने देखा होगा ना, जैसे सूर्य ग्रहण होता है, चंद्र ग्रहण होता है, एक ही साथ उसको हजारों लाखों लोग देखते हैं। ठीक है, तो इस तरह का जो observation है, कलेक्टिव observation है, सामूहिक अवलोकन है, जहां पर एक से ज्यादा एक्सपर्ट बच्चों को देख रहे हैं, उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं, बच्चे क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे, किस तरह की एक्टिविटी कर रहे हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं, कलेक्टिव observation. अब हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ observation मेथड की, अवलोकन विधि की क्या-क्या विशेषताएं हैं। तो सबसे पहली विशेषता डायरेक्ट एक्सपीरियंस, प्रत्यक्ष अनुभव। तो इस विधि की जो सबसे खासियत है कि आपको जो भी चीजें पता चल रही हैं आपको किसी के भरोसे नहीं है, बल्कि आप अपनी आंखों से डायरेक्ट देखकर डायरेक्ट एक्सपीरियंस ले रहे हो। आपको किसी के बच्चे के बारे में जानना है, आप उसको देख रहे हो, चाहे क्लास में बच्चा क्या कर रहा है, क्लास के बाहर क्या कर रहा है, आप अपनी आंखों से उसको देख रहे हो, उसकी एक्टिविटीज को देख रहे हो, उसके बिहेवियर को देख रहे हो, उसका रिलेशन बाकी बच्चों के साथ कैसा है, आप उसको देखकर आप क्या कर रहे हो, चीजों को एक्सपीरियंस कर रहे हो, उसके बारे में जान रहे हो। फिर डीप एंड पर्पसफुल स्टडी, ठीक है, इस तरह का जो observation है गहन एवं उद्देश्यपूर्ण, तो देखिए observation जो भी है वो क्या होता है, हमेशा पर्पसफुल होता है, ठीक है। पर्पसफुल क्यों है? क्योंकि एक social science teacher, as a social science teacher आप अपने बच्चों को क्लास में देख रहे हो तो कई बार आप उनके बारे में जानना चाहते हो। मान लो कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका सोशल साइंस में इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर आप देखो कि भाई इसका इंटरेस्ट नहीं है तो इसका किन चीज़ों में इंटरेस्ट है, तो ऐसे में आप उसको देख सकते हो, उसके बारे में जान सकते हो, ठीक है। तो एक क्या होता है, पर्पसफुल होता है, आप एक पर्पस के लिए इस तरह का observation करते हो। प्लस डीप, डीप का मतलब है कि पर्पस के साथ आप उसके बारे में गहन विचार करो कि ऐसा क्यों है, ऐसा नहीं है तो ऐसा क्यों नहीं है। अगर बच्चा है लड़ाई झगड़ा कर रहा है मान लो किसी दूसरे बच्चे के साथ, तो क्यों कर रहा है, ठीक है। तो जो भी आप चीजें देख रहे हो उसके पीछे के रीजन के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हो, तो इसलिए हम कह रहे हैं डीप भी होता है और पर्पसफुल भी होता है। फिर साइंटिफिक मेथड, वैज्ञानिक पद्धति की जो observation है, हमने इसके टाइप्स की बात की, तो ये भी एक वैज्ञानिक पद्धति पे आधारित होता है। यहाँ पे आप बच्चों को देख रहे हो, ठीक है, देख रहे हो, उनके बारे में सोच रहे हो, समझ रहे हो, जो भी इंफॉर्मेशन है कलेक्ट कर रहे हो, आप उसको लिख रहे हो, तो ये भी एक प्रोसेस के साथ किया जा रहा है। तो ये भी किस पे बेस होता है, साइंटिफिक मेथड पे। रिलायबल मटेरियल, विश्वसनीय सामग्री, विश्वसनीय इसलिए क्योंकि आप यहाँ पे सुनी सुनाई बातों पर विश्वास नहीं कर रहे, बल्कि आपने जो देख रहे हो अपनी आंखों से, आप उस चीज को देखकर फिर आप उसके बारे में जान रहे हो, इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर रहे हो, तो इसलिए इसको हम कहते हैं रिलायबल मटेरियल है। स्टडी ऑफ ग्रुप बिहेवियर की सामूहिक व्यवहार का अध्ययन, आप अपनी क्लास को देख रहे हो, उनको ऑब्जर्व कर रहे हो, उनका किस तरह का बिहेवियर है, आपको पता चल रहा है कि जो क्लास में बच्चे हैं क्लास में किस तरह का बिहेवियर है, क्लास के बाहर किस तरह का बिहेवियर है। तो स्टडी ऑफ ग्रुप बिहेवियर कि इसमें सामूहिक व्यवहार का अध्ययन, और finding causes and effect relationship कि यहाँ पे कॉजेज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कार्य कारण संबंध का पता लगाना। तो अभी कॉजेज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप क्या होता है, सपोज करो आप स्कूल में गए, स्कूल में आपने मिड डे मील का देखा कि बच्चों को जो लंच में है मिड डे मील जो स्कीम आई थी उसके तहत बच्चों को खाना दिया जा रहा है। तो अब आपने उस चीज को देखा तो आपके मन में बहुत सारे क्वेश्चन आए कि ये जो मिड डे मील था ये कब से स्टार्ट हुआ, और मिड डे मील क्या डेली जो है सेम फूड दिया जाता है कि इसमें चेंजेस किए जाते हैं। बच्चों से पूछो कि, कि भाई जो भी खाना मिलता है क्या आपको खाना अच्छा लगता है, क्या खाना टेस्टी होता है। तो क्या है कि मिड डे मील तो है, लेकिन मिड डे मील क्यों दिया जा रहा है, मिड डे मील का पर्पज क्या है, कब से दिया जा रहा है, उससे बच्चे सेटिस्फाइड हैं कि नहीं। तो यहाँ पे आप कॉजेस एंड इफेक्ट रिलेशनशिप, कार्य कारण संबंध का भी पता लगा रहे हो। यूज ऑफ ह्यूमन सेंसेस की मानव इंद्रियों का प्रयोग होता है। सेंसेस आप आंखों से देख रहे हो, आप कानों से सुन रहे हो, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि जो ह्यूमन जो सेंसेस है, मानव इंद्रिय है, उनका प्रयोग हो रहा है। थॉटफुल स्टडी, विचारपूर्वक अध्ययन, जो भी देख रहे हो आप उसको विचार करो, उसके बारे में सोच रहे हो, तभी तो आप एक कंक्लूजन तक पहुंचते हो, एक निष्कर्ष तक पहुंचते हो।
कलेक्शन ऑफ प्राइमरी मटेरियल, प्राथमिक सामग्री का संकलन। देखिए मटेरियल जो हम कहते हैं ना, सोर्सेज दो तरह के होते हैं, प्राइमरी होता है, सेकेंडरी होता है। प्राइमरी का मतलब है आप डायरेक्ट जो भी चीजें हो रही हैं आप अपनी आँखों से खुद जाकर देख रहे हो, और सेकेंडरी का मतलब है किसी दूसरे के थ्रू। तो ये क्या है, अगर observation की बात करें तो यहाँ पर क्या है, जो भी आप मटेरियल कलेक्ट कर रहे हो वो आप प्राइमरी मटेरियल है। प्राइमरी का मतलब है आप अपनी खुद से जाकर चीजों को अपनी आँखों से देख रहे हो और डायरेक्ट एक्सपीरियंस के थ्रू आप जो भी इंफॉर्मेशन है कलेक्ट कर रहे हो। तो यहाँ पे कौन सा सोर्स हुआ, प्राइमरी सोर्स हुआ है। इजी स्टडी, सरल अध्ययन की है। सरल इसलिए क्योंकि आप खुद देख रहे हो, आपको किसी दूसरे के भरोसे बैठा नहीं पड़ रहा, जो भी इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल आप अपनी आँखों से देख रहे हो, तो जो भी आप देख रहे हो बिल्कुल आपका अपना एक्सपीरियंस है, आप सही चीजें देख रहे हो। तो यहाँ पर क्या है, इजी सरल, इजी स्टडी क्या है, सरल अध्ययन होता है। इसमें किसी तरह की हम देखें तो बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं होता, क्योंकि आप चीजों को देख रहे हो, बच्चा चाहे क्लास में जो भी एक्टिविटी कर रहा है, पढ़ रहा है, क्लास के बाहर किस तरह का कर रहा है, तो इसमें जो स्टडी है किस तरह की है, सरल है। मोर एक्यूरेसी, अधिक शुद्धता, और ऑब्जेक्टिविटी, निष्पक्षता। तो देखिए अधिक शुद्धता, शुद्धता इसलिए क्योंकि आप जो भी मटेरियल है, मान लो आप एक ऑब्जर्वर हो, आप सामने देख रहे हो, ठीक है, सामने देख रहे हो, तो यहाँ पे सेम वही चीज है कि आप किसी से नहीं पूछ रहे, ऐसा भी नहीं है कि कोई भी आपको गलत सलत बोल दिया और आपने उसको मान लिया, ठीक है, ऐसा नहीं है। जो भी चल रहा है, जो भी हो रहा है, आप अपनी आँखों से देख रहे हो। तो यहाँ पे क्या है, मोर एक्यूरेसी है, अधिक शुद्धता है और निष्पक्षता भी है। किसी तरह की कोई पक्षपात की संभावना नहीं है, क्योंकि भाई आप रिसर्चर हो, आप ऑब्जर्वेस, ऑब्जर्वर हो, आप ईमानदार हो, तो जाहिर सी बात है जो भी चीज देख रहे हो ईमानदारी के साथ आप चीजों को लिखोगे, समझोगे। लेकिन अगर ऑब्जर्वर ईमानदार नहीं हुआ तो, तो फिर तो एक इसका डिमेरिट हो सकता है। अब हम बात करते हैं इसकी लिमिटेशंस की, कि इसकी क्या सीमाएँ हैं। तो देखिए सबसे पहली बात है defects in the sense organs की, अगर आपको आँखों से सही दिखाई नहीं देता, कानों से सही सुनाई नहीं देता, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है कि हर चमकती हुई चीज सोना नहीं होती, तो हमेशा आँखों का देखा भी सच नहीं होता। तो एक पहली चीज। दूसरी लिमिटेड एरिया, सीमित क्षेत्र होता है, ठीक है। अब हर चीज का आप, आ, हम कहें कि हर चीज के बारे में आप डायरेक्ट जाकर एक्सपीरियंस नहीं कर सकते, ठीक है। आप दिल्ली में रह रहे हो, अगर हम कहें कि भाई कश्मीर में बर्फ पड़ रही है, तुरंत डायरेक्ट जाके आप उसको करो, तो हर जगह, हर टाइम हर जगह पहुँचना पॉसिबल नहीं हो पाता। तो इसीलिए ज़्यादातर क्या होता है कि हम क्लासरूम में, क्लास के बाहर, यही है। आप कहें कि बच्चों को घर पे भी जाके उनको ऑब्जर्व करो तो इतना पता नहीं आपके पास टाइम होगा कि नहीं होगा। तो इसका भी एक एरिया लिमिटेड होता है कि हम बात करें तो क्लासरूम या क्लासरूम के बाहर इस ग्राउंड में जो है यहाँ तक इसका एरिया होता है, ठीक है। तो और तीसरी बात है कि पार्शियलिटी, पक्षपात की संभावना होती है कि कई बार आप ऑब्जर्वर हो, ठीक है, तो कई बार क्लास में आपने अलग अलग बच्चों को देखा तो कुछ बच्चों की गलतियों को तो आपने नज़रअंदाज कर दिया, कुछ बच्चे जो आपको नहीं अच्छे लगते हैं उनकी गलतियों को आपने मान लिया कि हाँ भाई ये कर रहा है। तो कई बार यहाँ पे जो है पक्षपात की संभावना, पार्शियलिटी की संभावना भी होती है। तो आज के इस वीडियो में हमने बात की observation मेथड के बारे में, observation मेथड क्या है और इसके थ्रू किस तरह से हम जो इन्फॉर्मेशन है कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।